तो कहानी की शुरुआत में हमें 1945 का समय दिखाया जाता है। यहाँ पर हमें एक सोल्जर को दिखाया जाता है जो किसी से बच करके भाग रहा होता है। दरअसल इस इंसान के पीछे कुछ नार्जियस के लोग पड़े हुए थे और इस इंसान को पकड़ना चाहते थे। थोड़ी दूर आगे जाने के बाद ये जवान खाई से नीचे की ओर गिर जाता है, जिसकी वजह से ये सोल्जर पकड़ा जाता है। अब सभी नार्जियस इस सोल्जर को पकड़ करके अपने कर्नल के सामने लेकर आते हैं। इसके बाद कर्नल उस भगोड़े सिपाही का पासपोर्ट चेक करता है, जिससे कर्नल को मालूम चलता है कि उस भगोड़े सिपाही का नाम एंड्रिक है। कर्नल उससे पूछते हैं कि आखिर तुम हमारी टीम को छोड़ करके भाग क्यों रहे थे? तो एंड्रिक कहता है कि तुम लोगों ने मुझे गन थमा दिया और लड़ने के लिए भेज दिया। हम छह साल से उस लड़ाई को लड़ रहे हैं जिसका अंजाम क्या होगा हमें खुद नहीं पता है। आखिर हम बेगुनाह लोगों को क्यों मार रहे हैं? इसके बाद कर्नल कुछ नहीं बोलता है, बल्कि एंड्रिक को फांसी पर चढ़ाने लगता है। ये सभी लोग उसे फांसी पर लटका देते हैं और यहाँ से चले जाते हैं। आखिरी समय पर एंड्रिक मरते हुए अपनी बेटी को याद कर रहा था। फांसी पर लटक करके वो मरता, उससे पहले ही कोई आ करके रस्सी को काट करके उसकी जान को बचा लेता है और एंड्रिक को बचाने वाली एक लड़की थी। इसके बाद हमें नार्जियस को दिखाया जाता है जो पास के ही एक छोटे से गांव की तरफ जाते हैं। उस गांव में जाने के बाद कर्नल वहां के मेयर से मिलता है और कर्नल पूछता है कि हाल ही में जिस यहूदी ने अपनी जान दी उसका घर कहाँ पर है। इसके बाद मेयर कर्नल को उस यहूदी के घर के पास लेकर के जाते हैं। यहाँ पर मेयर कहते हैं कि आसपास के लोग उसके ऊपर भड़के हुए थे, इसलिए उन लोगों ने घर को ही जला दिया। अब मेयर अपना काम करके यहाँ से जाने लगता है, तभी उसके पास सोनिया आती है। वो रॉबर्ट से पूछती है कि आखिर ये लोग यहाँ पर क्या करने आए हैं, तो वो बताता है कि ये लोग यहाँ पर सोने को ढूंढते हुए आए हैं। जिसके बाद सोनिया कहती है कि क्यों ना सोने को लेकर के हम यहाँ से कहीं दूर भाग जाएं। तो रॉबर्ट कहता है कि ये इतना आसान नहीं है, मुझे अपने बच्चों के बारे में भी सोचना है। जब एंड्रिक की आंख खुलती है तो वो अपने सामने उस लड़की को पाता है जिसने उसकी जान बचाई। उस लड़की का पोल नाम का एक भाई भी है जो दिमाग से थोड़ा बच्चों की तरह हरकतें करता है और लड़की का नाम एल्सा था। अगले दिन हम कर्नल को देखते हैं जो अपने बहुत सारे लोगों को यहूदियों के घर पर लगा दिया था। दरअसल ये सभी लोग यहूदी के घर में वही सोने को ढूंढ रहे थे। कर्नल का एक साथी मैक कहता है कि हमें ये काम जल्दी खत्म करना होगा वरना अमेरिकी सैनिक यहाँ पर आ रहे हैं। दूसरी तरफ सुबह होते ही एंड्रिक भी एल्सा के घर को छोड़ करके जा रहा था। तभी एल्सा उससे पूछती है कि तुम अपने परिवार के बारे में मुझे कुछ नहीं बताए, आखिर वे लोग कहाँ पर रहते हैं। जिसके बाद एंड्रिक एल्सा को एक तस्वीर दिखाते हुए कहता है, मेरी बीवी और बेटे की बमबारी में मौत हो गई। पड़ोसियों ने खत के द्वारा मुझे बताया कि मेरी बेटी ही सिर्फ बची हुई है। यह सुनने के बाद एल्सा भी काफी मायूस हो जाती है और कहती है कि तुम्हारे परिवार के साथ बहुत बुरा हुआ। तभी पोल भागते हुए आता है और कहता है कि हमारे घर की तरफ कुछ लोग आ रहे हैं। दरअसल ये सभी लोग नार्जियस थे जो कर्नल के कहने पर राशन पानी की तलाश कर रहे थे। यहाँ पर आने के बाद ये सभी लोग बाहर रखे मुर्गियों को उठा करके लेके जाने लगते हैं। तभी एल्सा बाहर आती है और कहती है कि सभी मुर्गियों को मत लेके जाना, कुछ हमारे लिए भी छोड़ देना। यह कहने के बाद वो गन लेकर के अंदर चली जाती है। लेकिन अब लड़की को देखने के बाद मैक भी घर के अंदर आ जाता है। यहाँ पर हम देखते हैं कि एंड्रिक ऊपर छुपा हुआ था।
मैक के लोग पोल को घर के बाहर की तरफ फेंक देते हैं और घर के अंदर मैक एल्सा के साथ अपना ठरकीपना शुरू कर देता है। वो एल्सा के साथ बदतमीजी कर रहा था और एंड्रिक यह देख नहीं पाता है, इसलिए वो आ करके उसके लोगों पर हमला कर देता है। इसके बाद एंड्रिक सभी लोगों को गन से शूट करके मार देता है। मैक अपनी जान बचाते हुए भाग करके आके कार में बैठ जाता है और कार को लेकर के यहाँ से भागने में कामयाब हो जाता है। इस हादसे के बाद पोल काफी ज्यादा डरा हुआ था। अब इन लोगों को नार्जियस से जो भी गन और सामान मिलता है उन सभी को ले लेते हैं और सारे सामान को लेकर के यहाँ से जाने लगते हैं, क्योंकि अब यहाँ पर रहना खतरे से खाली नहीं था। तभी पोल कहता है कि मैं अपनी गाय को भी अपने साथ लेकर के चलना चाहता हूँ, लेकिन एल्सा पोल को इस चीज के लिए मना कर देती है। दूसरी तरफ हम मैक को देखते हैं जो अपनी जख्मों पर मलहम पट्टी करवा रहा होता है। वो कर्नल से कहता है कि मैं दोबारा जा करके अपना बदला जरूर लूंगा। इधर ये लोग बहुत दूर जंगल में आ गए थे और रात भी हो गई थी, इसलिए ये लोग जंगल में ही एक जगह पर रुक जाते हैं। गाय को साथ में न लाने की वजह से पोल अब भी, भी अपनी बहन के ऊपर गुस्सा था। खैर अब पोल को सुलाने के बाद वो एंड्रिक के पास चली जाती है और ये लोग कुछ समय तक आपस में बातें करते हैं और सो जाने के बाद ये लोग अगले दिन सुबह में उठते हैं। एल्सा उठती है और वो अपने भाई को पुकार रही थी, लेकिन उसके भाई का कोई रिप्लाई नहीं आता है, इसलिए वो उसे चेक करने के लिए जाती है, जहाँ पर उसे मालूम चलता है कि उसका भाई अब यहाँ से गायब हो चुका था। दरअसल पोल अपनी गाय का दूध निकालने के लिए वापस अपने घर पर चला गया था और जब वो दूध को निकाल ही रहा था तभी नार्जियस अपनी पूरी सेना लेकर के यहाँ पर आ जाता है और इसके बाद वो पोल को पानी में डुबा डुबा करके मारने लगते हैं। मैक पूछता है कि आखिर वे दोनों कहाँ पर हैं, लेकिन पोल कुछ भी नहीं बता रहा था। जिसके बाद मैक उसके गाय को शूट करके उसे जान से मार देता है। अब इसके बाद ये लोग इनके घर में आग लगा देते हैं और पोल को लेकर के यहाँ से चले जाते हैं। मौके पर एल्सा पहुंच तो जाती है, लेकिन वो चाह करके भी अपने भाई को नहीं बचा पाती है। लेकिन एंड्रिक एल्सा से कहता है कि हम पोल को जरूर बचाएंगे। यहूदी के पूरे घर को तोड़ने के बाद भी कर्नल को कहीं पर भी सोना नहीं मिलता है, इसलिए वो यहाँ के मेयर फिर से रॉबर्ट को बुलाता है और उससे पूछता है कि आखिर सोना कहाँ पर है। तो रॉबर्ट नाटक करते हुए कहता है कि आप किस सोने की बात कर रहे हो, उनके पास जो सामान था वो अपने सामान को लेकर के यहाँ से चले गए थे। लेकिन अब कर्नल को सोना नहीं मिलता है तो वो बहुत भड़क जाता है, इसलिए वो रॉबर्ट से कहवा करके बहुत सारे लोगों को चर्च के सामने बुलाता है। जब सभी लोग यहाँ पर आ जाते हैं तो ये लोग पोल को लेकर के चर्च के ऊपर जा रहे थे। दरअसल ये लोग पोल को ऊपर ले जा करके वहाँ से फेंकने वाले थे। एल्सा और एंड्रिक भी यहाँ पर पहुंच चुके थे पोल को बचाने के लिए। चर्च के सबसे ऊपर जाने के बाद ये लोग वहाँ की खिड़की को तोड़ देते हैं। अब खिड़की के पास एक नार्जियस खड़ा था जिसे पोल देखता है और जा करके उसे नीचे धक्का दे देता है, जिसकी वजह से वो नीचे गिर जाता है और उसकी मौत हो जाती है। अब पोल के हाथों में उसकी गन आ जाती है और गन से वो दूसरे नार्जियस को शूट कर देता है। इसके बाद पोल खिड़की के सामने आ जाता है और गन चला करके सभी लोगों को शूट करने लगता है। कर्नल पोल को मारने के लिए अपने फेवरेट स्नाइपर को लेता है और वो पोल के ऊपर निशाना लगा करके उसे शूट करके जान से मार देता है। और जैसे ही पोल को गोली लगती है तभी उसकी बहन यहाँ पर आ जाती है। एल्सा अपने भाई को इस हालत में देख करके काफी जोर से रोने लगती है। एंड्रिक उसे शांत करता है और यहाँ से भागने के लिए कहता है, वरना ये लोग भी मारे जाएंगे। अब यहाँ से भागते वक्त एल्सा की नजर पड़ जाती है कर्नल के ऊपर और उसे देखने के बाद एल्सा को गुस्सा आ जाता है, इसलिए वो गन निकाल करके उसके ऊपर शूट करने लगती है, लेकिन कर्नल को जा करके एक भी गोली नहीं लगती है। और तभी मैक एंड्रिक को देख लेता है और उसके ऊपर शूट करने लगता है। अब मैक अपने साथियों के साथ एंड्रिक के पीछे जाता है उसे पकड़ने के लिए, लेकिन एंड्रिक पीछे के रास्ते से नीचे लटक करके वहां से नीचे कूद जाता है और वो चर्च के नीचे आ जाता है। उसके सामने एक सोल्जर आता है जिसे वो मार करके यहाँ से भाग जाता है और जब वो यहाँ से भागने लगता है तभी उसके सामने मैक आ जाता है। इसके बाद इन दोनों के बीच में फाइट होती है। एक दूसरे को जान से मारने के चक्कर में ये लोग चर्च से बाहर आ जाते हैं। एंड्रिक मैक को मारने वाला था, लेकिन तभी यहीं पर अमेरिकी सोल्जर आ जाते हैं और लगातार इनके ऊपर शूटिंग करने लगते हैं। मौके का फायदा उठा करके एंड्रिक भी यहाँ से भाग निकलता है। अब इसके बाद हमें मार्था नाम की एक लड़की को दिखाया जाता है। दरअसल एंड्रिक उसी के घर में जाकर के छुपा हुआ था क्योंकि उसे चोट लग गई थी। मार्था भी एंड्रिक को देख करके कुछ बोलती नहीं है बल्कि शांत रहती है। इसके बाद वो एंड्रिक के पैरों पर मलहम पट्टी करने लगती है। यहाँ पर मार्था बताती है कि मेरा एक बेटा था जो जंग में शहीद हो गया। तभी मार्था के घर पर एक पादरी आते हैं जो चर्च में ही रहते हैं, लेकिन वो बीच-बीच में मार्था से मिलने के लिए आते रहते थे। लेकिन आज जब यहाँ पर वो आते हैं तो एंड्रिक उनसे पूछता है कि आखिर ये नार्जियस यहाँ लेने के लिए क्या आए हैं, तो पादरी बताता है कि ये लोग यहाँ पर सोना ढूंढने के लिए आए हैं। इसके बाद हमें रॉबर्ट को दिखाया जाता है जो अपने दोस्तों के पास मिलने के लिए गया था। वो अपने दोस्तों से कहता है कि मैं सोने के बारे में कर्नल को बताने के लिए जा रहा हूँ, अगर मैं उसे नहीं बताऊंगा तो वो यहाँ के सभी लोगों को जान से मार देगा। इसके बाद जब वो यहाँ से जाने लगता है तो कोई आ करके रॉबर्ट को मार देता है। दरअसल वो सोनिया थी, उसे भी सोने के बारे में सब कुछ मालूम था। इस समय तो रॉबर्ट सिर्फ बेहोश हुआ था, लेकिन सोनिया के कहने पर यहाँ पर एक आदमी रॉबर्ट को जान से मार देता है। इसके बाद हम एल्सा को देखते हैं जो कर्नल के साथ बैठ करके खाना खा रही थी। कर्नल एल्सा से कहता है कि तुम्हारी शक्ल मेरी प्रेमिका से मिलती है, लेकिन अब वो इस दुनिया में नहीं है, इसलिए मैं तुम्हें अपनी प्रेमिका बनाना चाहता हूँ। यह कहने के बाद वो एल्सा को एक रिंग पहना देता है। इधर पादरी एंड्रिक को बताते हैं कि आज से कुछ समय पहले हमारे बीच एक यहूदी रहने के लिए आया था, लेकिन यहाँ पर जो लोग थे वे लोग यहूदियों को पसंद नहीं करते थे, इसलिए यहाँ के लोगों ने उनके परिवार वालों को यहाँ से जाने के लिए कहा। जब यहूदी यहाँ से जा रहे थे तो उनके सामान में से एक सोने का बॉक्स नीचे गिरा। उस बॉक्स को मैंने और सोनिया के लोगों ने देखा। इसके बाद लोगों ने यहूदियों को जान से मार दिया और अब सभी लोग बस उसी सोने की तलाश में यहाँ पर आ रहे हैं। सोनिया अपने दोस्त को लेकर के कब्रिस्तान में जाती है क्योंकि इन लोगों ने सोने को वहीं पर छुपा करके रखा था। लेकिन कब्र के अंदर जब ये लोग सोने को ढूंढ रहे थे तो इन्हें एक किताब मिलती है जिस पर लिखा हुआ था कि चोरी करना गलत बात है। तब सोनिया को याद आता है कि ये काम पादरी का हो सकता है और इधर फादर एंड्रिक को बताते हैं कि उस सोने को मैंने चर्च में रखा है क्योंकि मैं नहीं चाहता था कि किसी भी लालची लोगों को ये सोना मिले। इसके बाद फादर एंड्रिक को ले जाकर के सोना दिखाते हैं। दूसरी तरफ हम एल्सा को देखते हैं जो कर्नल के साथ बिस्तर पर लेटी हुई थी।
एल्सा को नींद नहीं आ रही थी और तभी उसकी नजर कर्नल के अंगूठी पर पड़ती है। जब वो अंगूठी को खोलती है तो उसके अंदर एक छोटा सा दवा था जो जहर का काम करता है। एल्सा क्लिप की मदद से उस जार को बाहर निकालने की कोशिश कर रही थी, लेकिन वो छटक करके नीचे आकर के गिर जाता है। अब एल्सा उस दवा को उठाने के लिए नीचे आती है। वो जहर को उठा करके अपने हाथों में ले लेती है, लेकिन तभी कर्नल की आंख खुल जाती है और वो एल्सा से पूछता है कि तुम नीचे क्या कर रही हो। तो वो कहती है कि जो तुमने रिंग पहनाई थी वो ढीली है, वो नीचे गिर जा रही थी। इसी बीच एल्सा उस जहर को अपने मुंह के अंदर डाल लेती है। इसके बाद वो मुड़ करके कर्नल को देखती है और जा करके उसे किस करने लगती है। दरअसल वो किस करने के बहाने से उसके मुंह में वो जहर को डाल देती है और जब कर्नल को ये बात मालूम चलती है तो उसे बहुत अफसोस होता है, लेकिन अफसोस जताने के लिए वो जिंदा नहीं बचता है। कुछ ही सेकंडों में उसकी मौत हो जाती है। इसके बाद हमें मैक को दिखाया जाता है जो अपने साथियों के साथ बैठ करके दो चार पैक मार रहा था, लेकिन तभी कोई पत्थर जैसी चीज अंदर फेंक करके मारता है, लेकिन वो पत्थर नहीं बल्कि सोना था जिसकी ये लोग काफी दिनों से तलाश कर रहे थे और उसे फेंकने वाला कोई और नहीं बल्कि एंड्रिक था। एंड्रिक जोर से चिल्लाते हुए कहता है कि अगर तुम्हें सारा सोना चाहिए तो एल्सा को मेरे हवाले कर दो। इसके बाद मैक एल्सा को लेने के लिए कर्नल के कमरे में जाता है, जहाँ पर वो देखता है कि कर्नल जहर खा के मर चुका है और एल्सा यहाँ से भाग चुकी है। इसलिए अब मैक की नजर यहाँ पर काम करने वाली एक लड़की के ऊपर पड़ती है। वो उसे कपड़े से ढक करके एंड्रिक के पास भेजने लगता है। इसी बीच ये लोग एंड्रिक के पास एक बम फेंक देते हैं और जैसे ही वो बम ब्लास्ट होता है तो एंड्रिक नीचे गिर करके बेहोश हो जाता है। दूसरी तरफ हम एल्सा को देखते हैं जो भाग करके मार्था के पास आती है। मार्था एल्सा को जिंदा देख करके बहुत खुश होती है, लेकिन फिर वो एल्सा को बताती है कि एंड्रिक तुम्हें बचाने के लिए कर्नल के घर के पास गया है। अब इन लोगों को मालूम चल जाता है कि एंड्रिक खतरे में है, इसलिए ये लोग अपने गन्स को ले लेते हैं और पूरी तैयारी के साथ उनके ऊपर हमला करने के लिए जाते हैं। इधर हमें मैक को दिखाया जाता है जो एंड्रिक के पास बैठ करके उसके होश में आने का इंतजार कर रहा था। जब वो होश में आता है तो मैक कहता है कि मुझे सोने की लोकेशन बता दो वरना मैं जा करके तुम्हारे बेटी को जान से मार दूंगा। इसके बाद हम सोनिया को देखते हैं जो फादर को धमकी देती है। सोनिया कहती है कि अगर वो सोने के बारे में नहीं बताएगा तो वो मार्था को मार देगी और इसी वजह से फादर इन लोगों को सोने के पास लेकर के आते हैं। यहाँ पर इन लोगों को सोना तो मिल जाता है, लेकिन सोने के नीचे कुछ छोटे छोटे बम भी रखे हुए थे। सोने को हटाते ही वो ब्लास्ट हो जाता है और सभी लोग यहाँ पर मारे जाते हैं। सोना नीचे गिर करके चारों तरफ बिखरा पड़ा हुआ था और तभी यहीं पर मैक अपने लोगों के साथ आ जाता है। यहाँ पर आने के बाद उसे सोना ढूंढने की जरूरत नहीं पड़ती है क्योंकि सारा सोना उसके सामने था। और तभी चर्च के बाहर एल्सा एक बड़ी मिसाइल लेकर के आ जाती है। वो मिसाइल को चर्च के ऊपर चला देती है जिसकी वजह से चर्च का ऊपर का हिस्सा टूट करके नीचे गिर जाता है। इसके बाद पीछे के रास्ते से एल्सा एंड्रिक के पास चली जाती है, लेकिन मैक आकर के मार्था को पकड़ लेता है और उसके गले को दबा करके उसे जान से मारने वाला था। लेकिन मार्था भी काफी होशियार थी, उसने अपने हाथों में एक चाकू ले रखा था और वो चाकू वो मैक के शरीर में ही घुसा देती है। वो मैक को शूट करके उसे मारने वाले थे, लेकिन तभी कोई सैनिक उसे ही शूट करके मार देता है और वही सैनिक एल्सा को भी शूट करता है, लेकिन गोली जा करके हाथ पर लगती है। लेकिन इसके बाद एल्सा गन उठाती है और उस सैनिक को मारने का फैसला करती है।
वो सैनिक जिस पोजीशन पर था उसके ठीक ऊपर एक लकड़ी था। एल्सा उस लकड़ी को शूट करती है जिसकी वजह से वो लकड़ी जा करके सैनिक के ऊपर गिरता है और तभी मौके का फायदा उठा करके एल्सा उस सैनिक को शूट करके जान से मार देती है। आखिरी सैनिक को मारने के बाद एल्सा भाग करके एंड्रिक के पास जाती है, लेकिन तभी पीछे से मैक आ जाता है गन लेकर के। एल्सा के हाथ में गन तो थी लेकिन उसकी गोली खत्म हो गई थी। फिर भी वो मैक को मारने की कोशिश करती है लेकिन मैक उसे ही मार करके नीचे गिरा देता है। इसके बाद वो एल्सा के गले को दबा करके उसे जान से मार रहा था, लेकिन तभी एंड्रिक पीछे से जैसे तैसे करके उठता है और अपने हाथ में एक सोना लेकर के उस सोने से वो मैक के ऊपर हमला कर देता है। और इसके बाद जब मैक नीचे गिर जाता है तो वो उसी सोने को उसके मुंह में घुसा देता है और इस तरीके से मैक की भी मौत हो जाती है। इसके बाद ये दोनों यहाँ से जाने लगते हैं। ये लोग जैसे ही यहाँ से जाते हैं तो हम एक सैनिक को देखते हैं जो जिंदा था और वो छुपा हुआ था। जैसे ही ये लोग चर्च से बाहर चले जाते हैं तो वो सैनिक उठता है और सोने के पास आता है, लेकिन बेचारे इस सैनिक की भी किस्मत खराब थी क्योंकि सोनिया मरी नहीं थी, वो जिंदा थी और वो गन से शूट करके इसे भी मार देती है। एल्सा और एंड्रिक को इन सबसे कोई मतलब नहीं था, वो चुपचाप अपने रास्ते पर चली जाती है। इसके बाद हम सोनिया को देखते हैं जो सारे सोने को लेकर के यहाँ से कल्टी मार रही थी, लेकिन अचानक से बीच रास्ते में ही कोई उसके कार को ही उड़ा देता है और उसके कार को उड़ाने वाला सभी अमेरिकी सोल्जर थे। कार को उड़ाने के बाद जब ये लोग कार के पास चेक करने के लिए जाते हैं तो उन्हें यहाँ पर एक सोना मिलता है। सोने को एक सैनिक उठाता है और वो अपने कर्नल को दिखाता है। सैनिक कहता है कि ये सोना है और हमें इसके बारे में ऑफिस में इन्फॉर्म करना होगा। तो कर्नल कहते हैं कि इन्फॉर्म मत करो, ये हमें मिला है, इस पर हमारा हक है। इसके बाद ये लोग सोने को आपस में बांट लेते हैं। इसके बाद हमें आखिरी बार सोनिया को दिखाया जाता है जो बहुत जख्मी थी और उसकी यहीं पर मौत हो जाती है। इसके बाद हमें मूवी के लास्ट में उस शहर को दिखाया जाता है जहां पर एंड्रिक रहता था। वहां पर जाने के बाद वो अपनी बेटी को देखता है और उसे पुकारता है। वो अपनी बेटी से मिल करके इमोशनल हो जाता है और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर समाप्त हो जाती है। दोस्तों, हमारे यूट्यूब चैनल के साथ जुड़े रहने के लिए आप लोगों को दिल से शुक्रिया।